कल और आज कोविड के टीकाकरण से संबंधित चार सौ सैंतालीस AEFI रिपोर्ट हुई हैं और उनमें से केवल तीन को अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। एडवर्स इवेंट फ़ोलोइंग इम्युनाइजेशन कोई एक अनएक्सपेक्टेड की स्थिति है जो टीकाकरण के पश्चात हो और इसका संबंध वैक्सीन से या वैक्सीनेशन की प्रक्रिया से हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। यदि किसी टीकाकरण के पश्चात किसी को अस्पताल में भर्ती कराना पड़े तो वो संख्या बहुत कम होती है और उसको हम सीरियस AEFI में दर्ज करते हैं। कल और आज कोविड के टीकाकरण से संबंधित चार सौ सैंतालीस AEFI रिपोर्ट हुई हैं और उनमें से केवल तीन को अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा और उन तीन में से भी एक जो नॉर्दर्न रेलवे हॉस्पिटल दिल्ली में भर्ती हुए थे उन्हें डिस्चार्ज किया जा चुका है। इसी प्रकार दूसरे जो हमारे एम्स दिल्ली में भर्ती हुए थे उन्हें भी डिस्चार्ज किया जा चुका है और एक जो तीसरे एम्स ऋषिकेश में हैं वो हैं अस्पताल में और उनकी स्थिति अच्छी है, बेहतर है। आंध्र प्रदेश में आज 308 सेशन हुए, अरुणाचल में 14, कर्नाटका में चौंसठ, केरला में एक, मणिपुर में एक, तमिलनाडु में एक सौ पैंसठ। इस प्रकार पाँच सौ तिरपन सत्र आज कोविड वैक्सीनेशन के लिए इन छह राज्यों में संचालित किए गए। आज जो टीकाकरण हुआ है कोविड वैक्सीन का, उसमें इन पाँच सौ तिरपन सत्रों में सत्रह हजार बहत्तर बेनिफिशरीज को टीका लगाया गया है और ये फिगर्स प्रोविजनल हैं। इस प्रकार कल और आज को मिलाकर आज तक दो लाख चौबीस हजार तीन सौ एक बेनिफिशरीज को टीका लगाया जा चुका है। So the total beneficiaries who have been vaccinated till today comes to two lakh twenty four thousand and three hundred one.